वेलकम टू माई चैनल स्टडी विदंकिता स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूप चैनल पर पाकिस्तान में बहुती बड़े लेवल पर प्रटेस्ट हो रहे हैं अंगेंस फ्रांस वहां पर कुछ ऐसी बीचे सामने आ रही हैं यहां पर बैनर लेकर लोग गूम रहे हैं कि बाइकोट जो फ्रेंच प्रडक्ट्स हैं उन्हें बाइकोट किया जाए और किक आउट दा फ्रेंच अबैस्डर जाने कि जो फ्रेंच अबैस्डर हैं उन्हें हमारे देश से बहार निकाल दिया जाए और जो हमारे पाकिस्तान के अम्पेस्डर हैं फ्रांस में उन्हें वापस बुला लिया जाए तो इस वीडियो में हम जानेंगी कि क्या आखिर कारण है कि पाकिस्तान में इतने बड़े लेवल पे पर्टेस्ट हो रहे हैं फ्रांस के खिलाफ तो चलिए ये वीडियो को शुरू करते हैं आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा हुआ है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बैल आइकन को भी प्रेस करिए तो आप सबको पता ही होगा कि जो फ्रांस है वो हमारे इंडिया का काफी अच्छा दोस है हमें जो वैपन्स है वो भी सप्लाई करता है जिसे की रफाइल और साथ में जो टेर्रिजम है जो फ्रांस है हमेशा इंडिया के स्पोर्ट में ही खड़ा रहा है चाहे फिर कोई भी मुद्दा हो जैसे कि आर्टिकल 370 के टाइम पे युएस्टे के साथ साथ जो फ्रांस उसने भी हमें काफी स्पोर्ट किया था तो एक कारण ये भी हो सकता है कि जो पाकिस्तान है वो फ्रांस से खफा है बड़ इसका जो आज के प्रटेस्ट हो रहे हैं इसका ये कारण नहीं है इसका कारण है वहाँ पे एक French magazine है Charlie Hebdo की उन्होंने क्या किया जो Prophet Muhammad है उनकी एक कार्टून प्रिंट कर दी अपने magazine में आपको बता दूँ कि जो Prophet Muhammad है इसलाम के काफी important figure है तो उनकी इस तरीके से कार्टून की मतलब पेश करना काफी offensive तरीके से ये सही नहीं है इसको जो बाकी की जो Muslim देश हैं जैसे की OIC और जो Turkey है सब ने इसको condemn किया है बट जो protest है जैसे कि पाकिस्तान में हो रहे हैं ऐसे protest आपको कहीं पे देखने नहीं मिलेंगे तो चलिए आगे बढ़ते हैं कि आखिरकार ये मुद्दा क्या था तो ये मुद्दा कब से शुरू ह हुआ था ये शुरू हुआ था जैक डैनमार्क की कंपनी है जिसे बोलते हैं जाइलेंड्स पोस्टन इसने क्या किया था 2005 में बारा कार्टून्स टिपिक्ट के प्रॉफट महमत के अपनी मैगजिन में छाप दियो थे 2005 की टाइम पे ये बात है 2005 के टाइम पे आपको पता ह जो आंतकवाद से खिलाफ लड़ रही थी और यूरोप था वहां पर काफी आंतकवादी हमले हो रहे थे यसे कि यूके डैनमार्क में काफी हमले हो रहे थे तो इस वजह से दोहर पांच में इन्होंने क्या किया जो प्रॉफट महमत के थे इस तरीके से उनके जो कार्टू से पब्लिश किये बट क्या हुआ कार्टू पब्लिश करने के बाद दोहर छे में इनको काफी धंके मिलने लगी कि हम इन पर आंतकवादी हमला कर देंगे और दोहर छे में एक बार कोशिश भी की थी जो की नकाम रहे गई फिर क्या होता है इसके बाद इस डैनमा का पर दोहर चेंद्यों हाद के बाद आगे क्या हूता है कि जो चारली होutta है जो एड टेर्रिजम था उसके खलाफ बहुत बड़ी मार्च शूरू की जाती है ग्यारा तरीक को ठीक है इसके तीन दिन बाद चोदा तरीक को फिर से चाल लिहाब दो जो उनके जो कार्टू से प्रहपन महमत के वह फिर से पब्लिश कर देते हैं यांकि दोहर पंदरां में से वह कार्टून पब्लिश किये गए जिसका के काफी विरोध हुआ था दोहर पंदरां के बाद अब जो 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 इनके उपर आंतकवादी हमला हुआ था इनके ओफिस में जो 14 लोग पकड़े गए थे उनके क्या हुआ था दोहर 20 में अब के अगर बात करें तो अब क्या किया जो प्रॉफिट महमद के कार्टून से वह फिर से पब्लिश कर दिये यह कहते हुए कि हमारा क्या है फ्रीडम ऑफ स्पीच है और साथ में जिनके उपर आंतकवादी हमला हुआ था उसे भी पूरे पांच साल कंप्लीट हो चुके हैं तो इस वजह से वह फिर से किये ग कि या जो आप देखिए इस के बात क्या होता है जो फ्राइस के प्रैसिजेंट है भाएंपर यह काफी विष्व हो प्राइश के उसमें को कौला कि उन्होंने बोलने से मना कर दिया कि मैं चार्ली के खिलाफ नहीं बोलूँ गा क्योंकि उनकी क्या है यह फ्रीडम स्पीच है वो खुश भी कर सकते हैं इसलिए इंडिया पर भी काफी जो मुस्लिम लोग है वो ट्रेंड कर रहे हैं इस चीज को आपने देखा वह ट्वीटर लगी होगी प्लीज कमेंट सेक्चेर में अग्टिव कमेंट्स मत करिएगा तो अगर आपको कोई पीडियाफ चाहिए होती है तो यू का इंजॉइन में टेलिग्राम चैनल सड़ी विद अंकिता थैंक्स वाचिंग मैं वीडियो टेक क्यार एंड